covid 19 lockdown की वजह से हमारी ज़िंदगी के तमाम पहलू पर असर पड़ा है। बिज़नेस में, नौकरी में और तो और बच्चों की पढ़ाई में। आज हम बच्चों की पढ़ाई के क्या क्या असर पड़ा है पर चर्चा करेंगे। हेलो, तुम्हारा क्या विचार है बच्चों की पढ़ाई पर लॉकडाउन में क्या फ़र्क पड़ा है? क्या तुम इस पर अपने विचार रख सकती हो?
बहुत ज़्यादा फ़र्क ठीक से पढ़ नहीं पा रहे हैं बच्चे।
ऐसा, पर मुझे तो ऐसा लगता है लॉकडाउन से सीखना अच्छा और बढ़िया हो गया है। अब मैं देर से सो के उठ पाता हूँ। अब मेरी मम्मी मुझे सो के उठने के लिए डांटती भी नहीं है और मैं अपने पढ़ाई घंटे खुद तय कर पाता हूँ।
लेकिन पहले हम ज़्यादा अच्छा पढ़ पाते थे, स्कूल जाते थे, छः घंटे लगातार पढ़ पाते थे, अब नहीं पढ़ पाते हैं हम।
ये तो तुम्हारी बात ठीक है कि पहले छः घंटे मिलते थे, पर क्या हम छः घंटे लॉकडाउन में अब मैं लगातार छः घंटे स्कूल की तरह तो नहीं पढ़ता हूँ, पर मैं अपने पढ़ाई घंटे खुद करता हूँ। जब मैं आधा घंटा या एक घंटा जितना मुझे मज़े आते हैं, उतनी देर मैं कुछ एक्टिविटी या किताब का काम करता हूँ, फिर मैं खेलता हूँ या सो जाता हूँ, या मैं अपनी मम्मी के साथ कुछ काम में भी हाथ बढ़ा देता हूँ। स्कूल में ऐसा मैं नहीं कर सकता था।
पर ऐसा नहीं है, मुझे मुझे ऐसा लगता है कि लॉकडाउन में हम टीचर का थोड़ा डर होता था जिससे हम पढ़ पाते थे। अब लॉकडाउन में हम नहीं पढ़ पा रहे हैं। लॉकडाउन से पहले इन चीज़ों का हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता था।
ये तुम कह रही हो कि हाँ, हम कुछ किताब का स्कूल में जो टीचर काम कराती थी उसको शायद कुछ अच्छे ढंग से सीखते थे, पर घर में जो हम सीख रहे हैं, मैं अब रोज़ दादा दादी से कहानी सुन पाता हूँ और कहानी सुनने से मेरे पास शब्दों का भंडार बढ़ रहा है और मैं अच्छे से उन कहानी, दादा दादी की कहानियाँ बड़ी रोचक होती हैं। उन कहानियों को मैं अपने शब्दों में अपने दूसरे भाई बहनों को और दोस्तों को सुनाता हूँ। इसमें नहीं मज़ा आता है, मुझे बड़ा मज़ा आता है। और तो और दादा दादी के साथ मैंने इतना समय पहले कभी नहीं बिताया था। ये तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ, ये तो आपकी बात ठीक है, लेकिन मुझे ये बस सिर्फ़ इतना ही लगता है कि लॉकडाउन से सारे बच्चों की पढ़ाई अस्त व्यस्त हो गई है। मैं अब जितना ज़्यादा पहले पढ़ पाती थी, शायद मैं नहीं पढ़ पाती हूँ।
पढ़ना पर मुझे लगता है कि अब बच्चे ज़्यादा खुश हैं और बच्चे जो स्कूल में नालायक थे वो अब लायक हो रहे हैं, क्योंकि अब उन्हें गलतियों पर डांटा नहीं जा रहा है, जबकि उनके बड़े भाई बहन उनकी गलतियों को उन्हें सिखाने में मदद कर रहे हैं और उन्हें प्रोत्साहन दे रहे हैं। मुझे तो लॉकडाउन में सीखना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि स्कूल में ऐसा नहीं होता था। हाँ, एक बात और जो मैंने लॉकडाउन में सबसे बड़ा फ़ायदा देखा, अब मैं सुबह उठकर अपने पिताजी के साथ योगा करता हूँ। मुझे योगा करने बहुत मज़ा आता है। मैंने देखा पिछले दो महीने में मेरी हेल्थ में भी सुधार हुआ है। अब मैं जंक फ़ूड कम खाने लगा हूँ, क्योंकि मैं दादी के साथ दलिया खाता हूँ। अब मैंने देखा कि अब मैं अपने जिन बुआ से, ताई से मैंने काफ़ी दिनों से फ़ोन में बात नहीं की थी, अब मैंने उनसे बातें करनी शुरू कर दी हैं। और ये सब तो मुझे लगता है स्कूल टाइम में तो मुझे टाइम मिल ही नहीं पाता था। क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता है?
हाँ, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, ये बात तुम्हें बिल्कुल सही है जो अभी आपने लास्ट में बोला है। मुझे लगता है लॉकडाउन से हमें फ़ायदा मिला है।
तो ये तो हमने काफ़ी बातें कर ली हैं। अब हमारे जो श्रोता हैं, जो हमें सुन रहे हैं, आपको क्या लगता है कि लॉकडाउन में बच्चे के पढ़ने पे क्या असर पड़ा है? आप भी हमारे साथ जुड़िए और कमेंट बॉक्स में लिखिए। Bye bye.